Hello friend, Lingaraj Patel kitchen king में आप सबका स्वागत करता हूं। आज मैं आप सबके लिए और एक नया रेसिपी लेके आया हूं। आज हम बनाने वाले हैं papad ki sabzi. दोस्तों ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप एक बार मेरे बताए हुए तरीके से इसको बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये है papad. ये आपको किसी भी किराना स्टोर में मिल जाएगा। मैंने यहाँ पे चार papad लिया है। अभी हम सबसे पहले papad को फ्राई करेंगे। इसके लिए हमें papad को चार चार टुकड़ों में डिवाइड कर लेना है, क्योंकि हमने जो कढ़ाई लिया है फ्राई करने के लिए वो थोड़ा छोटा है। आपके पास अगर बड़ा कढ़ाई है तो आप गोटा गोटा भी फ्राई कर सकते हैं। ये देखिए हमने इसको चार हिस्सों में डिवाइड कर लिया है। इसी तरह हम एक एक करके चारों papad को डिवाइड कर लेंगे। और ये देखिए हमने सबको डिवाइड कर लिया है। ये हमने लिया है तेल और तेल गर्म हो गया है। अभी हम एक एक करके सारे papad को फ्राई कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों, हमारा पहला papad फ्राई हो गया है। अभी हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे और इसी तरह एक एक करके हमें सारा papad को फ्राई कर लेना है। आप जब भी घर में papad का सब्जी बनाएं उसको बिना फ्राई के मत डालें, उसको फ्राई करके ही डालिएगा। और ये देखिए दोस्तों, हमने थोड़ा थोड़ा करके सारा papad को फ्राई कर लिया है। अभी इसको रखते हैं साइड में। ये हमने सब्जी का मसाला बनाने के लिया है। दो प्याज इसको काट लिया है, थोड़ा सा गोटा जीरा, थोड़ा सा लहसुन और दो सूखी मिर्ची। अभी हम इसको मिक्सी में डाल के इसका एक अच्छा सा पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। तो चलिए हम इसको मिक्सी में पीस लेते हैं। ये देखिए हमारा पेस्ट तैयार हो गया है। अभी हम लेंगे कढ़ाई और इसमें डालेंगे थोड़ा सा सरसों का तेल। और तेल गर्म हो जाने के बाद इसमें डालेंगे थोड़ा सा पचफुटन। इसके बाद इसमें डालेंगे दो तेज़पत्ता। और जैसे ही हल्का सा फ्राई हो जाएगा उसके बाद इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके हमारा जो पीसा हुआ मसाला था उसको डाल देंगे और इसको अच्छी तरह से इसमें फ्राई कर लेंगे। आप सूखा मसाला भी डाल के इसको बना सकते हैं, लेकिन मेरे तरीके से मसाला बना के डालने से बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। अभी हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा haldi powder, थोड़ा सा कश्मीरी रेड चिली पाउडर और ये देखिए ये है एवरेस्ट का मीट मसाला पाउडर। इसको सब्जी में डालने से इसमें बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। और इसको डालने के बाद इसको भी मिला के फ्राई कर लेंगे। हमारा मसाला कढ़ाई के नीचे थोड़ा चिपक रहा है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे और इसको फिर एक बार मिला लेंगे। अभी हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर। ये देखिए हमने यहाँ पे एक आलू को उबाल लिया था और इसको काट लिया है। और ये है तीन टमाटर, इसको भी छोटा छोटा करके काट लिया है। अब हम इसमें टमाटर को डाल देंगे और इसको डालने के बाद इसको भी इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और टमाटर को डालते ही इसमें ऐड करेंगे नमक स्वाद के अनुसार।
ये देखिए, ये भी इसमें अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब इसमें डालेंगे और थोड़ा सा पानी, और पानी को डालने के बाद फिर एक बार इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसको अच्छी तरह से मिला लेने के बाद इसको थोड़ी देर के लिए ढक देते हैं। और ये देखिए दोस्तों, हमने इसको ढक के खोल दिया है। अब ये अच्छी तरह से फ्राई हो गया है और एकदम ग्रेवी टाइप बन गया है। अब हम इसी स्टेज में इसमें डालेंगे ubla huaa aloo, और आलू को डालने के बाद इसको भी इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अभी इसको ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, इसको बस हल्का सा मिला के अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। इसमें खूब सारा पानी लगता है और ये हमने डाल दिया दो गिलास पास पास पानी, और इसको अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर लेंगे। और इस मिक्स करने के बाद इसको ढक देंगे। हमारा पानी थोड़ा कम हो गया है, अब हम इसमें और थोड़ा सा पानी डाल देते हैं। ये देखिए, हम जब इसमें पापड़ को डालेंगे ये पानी को सोख लेता है, इसीलिए इसमें ज़्यादा पानी लगता है। ये देखिए, अब अच्छी तरह से उबल रहा है। अब हम इसमें हमारा फ्राई किया हुआ सारा पापड़ को डालते जाएंगे। पहले थोड़ा सा पापड़ डाल दीजिए, उसके बाद चम्मच से इसको थोड़ा थोड़ा करके ऊपर से दबा देंगे। ये देखिए, बिल्कुल इसी तरह इसको नीचे दबा देंगे। फिर इसके बाद इसका ऊपर और थोड़ा सा पापड़ डाल देंगे और सारा पापड़ को डालने के बाद इसको थोड़ी देर ऐसे ही छोड़ देंगे। इसको बिल्कुल भी ढकना नहीं है, इसको ऐसे ही खुला में पकाएंगे। इसको बस तीन से चार मिनट ही पकाना है, उसके बाद ये रेडी हो जाएगा। और ये देखिए दोस्तों, अब ये रेडी हो गया है। अब हम इसका ऊपर dhaniya patta डाल देते हैं। और ये देखिए, हमारा पापड़ का सब्जी बनके रेडी हो गया है। ये दिखने में बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लग रहा है। चलिए अब हम इसको गर्मा गर्म प्लेट में सर्व कर लेते हैं। दोस्तों, आप इसको चावल के साथ, रोटी के साथ, किसी के साथ भी खा सकते हैं। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। आज के मेरा पापड़ का सब्जी का रेसिपी आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं मेरा नेक्स्ट वीडियो में और एक नया रेसिपी के साथ। Thanks for watching my video friends.